हेलो नमस्कार, गुड इवनिंग टू एवरीवन। कैसे हो सारे जीएस प्लेनेट के भावी nursing officers, doctors, I think सभी बहुत अच्छे होंगे। आज एम्स ने अपना जो बीएससी नर्सिंग का है सेकंड राउंड का रिजल्ट जारी कर दिया। जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि 18 अगस्त को आपका रिजल्ट आ जाएगा। अब आज की इस कंप्लीट वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि सेकंड राउंड के रिजल्ट की कट ऑफ क्या रही, काउंसलिंग का प्रोसेस क्या हो सकता है और ओपन राउंड कब तक होने के चांसेस है। आगे की सारे पॉइंट्स हम क्लियर करने वाले हैं। और फर्स्ट टाइम हमारे YouTube channel Gs planet institute से जुड़े हो तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन को प्रेस करके, ताकि अपकमिंग हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन स्टूडेंट्स आपके पास सबसे पहले आ सके। ओके, तो हम पूरी और उससे पहले एक देखो, सबसे पहले आपको वैकेंट सीट पोजीशन दी गई सेकंड राउंड की, क्योंकि टोटल अगर हम बात करें एम्स में टोटल ओवरऑल ऑल 16 एम्स के अंदर, क्योंकि 16 एम्स हो गई, उसमें फर्स्ट राउंड के अंदर टोटल सीट थी 1046 और अब जो रिमेनिंग बची है सेकंड राउंड में वो 346, मतलब सेकंड राउंड की जो काउंसलिंग स्टार्ट हुई स्टूडेंट्स वो 346 346 सीटों के लिए। ओवरऑल देखो जैसे अलग अलग सीट, दिल्ली में 47 थी, बठिंडा में 19, भोपाल में 23, भुवनेश्वर में 18, बिलासपुर में 10, ये देवगढ़, ये सारी सीटों की वैकेंट सीट पोजीशन आपकी दे रखी है। ओके स्टूडेंट, अब जो मतलब इसके अंदर कितने स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट करेंगे, 3 4 6। ओके नेक्स्ट, अब इस तरीके से आपको रिजल्ट का अनाउंसमेंट आया, जैसा कि आपने एम्स की वेबसाइट पे देख लिया। नहीं मिला तो हमारे यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का चैनल दिया हुआ है Gs Planet Institute, वहां पर आपको देखने को मिल सकता है स्टूडेंट्स, ठीक है। अब यहां पर देखना, announcement of second round of seat allocation of AIIMS Delhi and 15 new AIIMS of BSc, ये सारे सारे। अब यहां से एक एक पॉइंट्स को मैं क्लियर कर रहा हूं क्योंकि हर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों के लिए जो क्लियर होना जरूरी है। The second round of seat allocation for BSc honours nursing courses AIIMS New Delhi, ये सारी के सारी कॉलेजों के लिए has been done on the basis of choice made by eligible for। देखो आपने जो चॉइस भरी थी शुरुआत के अंदर मैंने कहा था कि कोई भी मतलब चेंजमेंट नहीं होगा, उसी में अपग्रेड होंगी, आपको या पास नहीं होगा ऑटोमेटिकली। एम्स ने क्या किया, जो आपने फर्स्ट राउंड, और मैंने बहुत बोला था बेटा ये गलती मत करना, लेकिन बच्चे क्या है इधर उधर बहकाव में आके गलती कर दी और फिर बाद में आज उसका पश्चाताप हो रहा है उन बच्चों को कि जिनको एम्स दिल्ली लेनी थी उसने उसको लास्ट में टेका, शुरू में एम्स भोपाल टेक दिया, तो आज उसका लॉस तुम्हें हो रहा है कि ऐसे ऐसे मूर्ख इंसान है जो आपको ये कह देते कि एम्स दिल्ली को लास्ट में टेको, एम्स भोपाल को पहले टेको। आज उसके कारण खामियाजा आपको भुगतना पड़ रहा है स्टूडेंट्स कि आपको टॉप में आपकी परसेंटेज एम्स दिल्ली के लायक है बट आपको मिली एम्स भोपाल। लेकिन कोई बात नहीं, अगर अब भी नहीं मिली है तो ओपन राउंड तक आप देख लीजिएगा। बाकी अब आगे क्या प्रोसेस फॉलो करना है उस चीज को समझने की कोशिश करना स्टूडेंट्स। ओके, और मैं देखो कट ऑफ का क्राइटेरिया बताऊं, ये फर्स्ट राउंड की, सेकंड राउंड की और ओपन राउंड तक क्या हो सकता है, क्योंकि देखो लास्ट वीडियो में आप देख रहे हैं, लास्ट से लास्ट वीडियो जब रिजल्ट आया था फर्स्ट राउंड का तो मैंने बहुत एग्जैक्ट कट ऑफ बताई थी, वो ही शाम आपके सामने देख लेना मेरे लास्ट वीडियो के अंदर उठा के।
कि जो बच्चे फर्स्ट राउंड में जनरल कैटेगरी में मिल गई थी 1048 तक, इस बार मिली है 1327 तक। मतलब आप खुद सोचने की कोशिश कीजिएगा कि जो फर्स्ट राउंड था और अब ये सेकंड राउंड आया स्टूडेंट्स, उसमें नंबर ऑफ कैंडिडेट आप अप्रोक्सीमेटली 300 प्लस गए, मतलब 300 प्लस बोले तो रैंक बढ़ी है। ऐसे ही ओबीसी कैटेगरी में सेम हुआ, 1712 पे मिली थी फर्स्ट राउंड में, सेकंड राउंड में 2006 में, ठीक है। तो ये आपके अगले ये ये इसमें 300 प्लस हो, मतलब अगर आपसे कोई पूछे कि सर ओपन राउंड की कट ऑफ कितनी हो सकती है, तो इसमें मैं बेटा थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूं, जनरल कैटेगरी से अप्रोक्सीमेटली 1600 के अराउंड आपको कॉलेज मिलने के चांसेस है। ध्यान से सुनना स्टूडेंट्स, अगर आप ओपन राउंड का वेट करोगे और ओपन राउंड में काउंसलिंग कराओगे, आपकी रैंक 1600 के अराउंड है तो आपको मिलने के चांसेस है, आपको होप जिंदा रखनी चाहिए, ठीक है स्टूडेंट्स। और अगर हम बात करें ओबीसी कैटेगरी के और इनको ओपन राउंड में, तो ओपन राउंड में आपको 2350 के अराउंड, जी हाँ 2350 के अराउंड कॉलेज मिलने के चांसेस है। ओके, और जो स्टूडेंट्स एससी कैटेगरी से हैं उनकी अभी उनचास सौ तीन आई है, पिछले बार तैंतालीस सौ थी, इस बार देखो कट ऑफ क्राइटेरिया देखो कितना बढ़ गया, तीन छह छह सौ, यहाँ पर तो छह सौ प्लस का अंतर आ गया स्टूडेंट्स, ठीक है। अब यहाँ पर 600 प्लस का अंतर आ गया, तो आप देखने की कोशिश कीजिएगा कि इसका कट ऑफ का क्राइटेरिया आपका 5500 रैंक तक चला जाएगा। आप देखना 5500 के अराउंड जिसके रैंक है उसको कॉलेज मिलने के चांसेस है। बट अगर हम बात करें एसटी कैटेगरी की, एसटी कैटेगरी जिसकी रैंक बयासी सौ इक्कीस थी, इस बार तो कम हो रही है कटने, मतलब क्योंकि वो डॉक्यूमेंट्स नहीं होंगे, कईयों ने भर दिया होगा एसटी का तो वो दिक्कत हुई। बट ये अगली बार आठ हजार तक लगभग ले लेंगे एसटी के बच्चों को जिनके आ रहे हैं। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के सुनना ध्यान से स्टूडेंट्स, 3441 है और ईडब्ल्यूएस किस बार गई 4337। आप सोचो अंतर देखो कितना आया है, 900 प्लस रैंक का। तो ओपन राउंड में जिस बच्चे के ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की रैंक 5000 के अराउंड है, हाँ जी चांसेस है 5000 के अराउंड के, ये आपका कट ऑफ का क्राइटेरिया आपके सामने है। सारी चीजें मैंने खुद से कुछ नहीं बताई, आप एम्स का डाटा उसका कंक्लूजन आपके सामने किया स्टूडेंट्स। ये तो हो गई कट ऑफ की बात। ओके, तो ओपन राउंड कब होगा, जब आपके सेकंड राउंड में सीट अगर वैकेंट बच जाती है। कितनी सीट वैकेंट बच जाती है, देखो ये 346 सीट है, अगर इसमें से सीट वैकेंट बच जाती है तब ओपन राउंड होगा। ओके स्टूडेंट्स, आगे नेक्स्ट, आगे अगर कोई बच्चा मतलब जिसको एम्स मिल गया और नीट की तैयारी साथ साथ करना चाहता है तो बायलिंगुअल कोर्स आपका चल रहा है बहुत बेहतर तरीके से, आगाज बैच, और इंग्लिश मीडियम का बैच लेना चाहता है वो ले सकता है आपका ड्रीम बैच। और जो एम्स की प्रिपरेशन 2024 के लिए दोबारा से करना चाहता है वो सात सौ इक्यावन रुपए की प्राइस के अंदर आपको ऐप में मिल जाएगा राफेल टू पॉइंट O batch. ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपको इसमें आपको इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ प्लस में जीके पढ़ाया जाएगा और जिसमें नीट वाले में नीट के बेसिस पे पढ़ाया जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो आप कोई सा भी कोर्स ले सकते हो। ये आपको ब्लू कलर के लोगों की ऐप देखने को मिलेगी प्ले स्टोर से, Gs Planet Institute. ओके बेटा, अब आगे बढ़ते हैं। अब काउंसलिंग की प्रोसेस सर के कुछ इंपॉर्टेंट रूल है स्टूडेंट्स, उसको देखना आप लोग। अगर हम बात करना चाहें important information, this list include all candidate who were eligible for the second round of seat allocation. भाई यहाँ पर जो ये लिस्ट है वो एलिजिबल किसके लिए है, जो सेकंड राउंड के लिए। फिर भी कोई बच्चे का इश्यू रह जाता है, देखो बार बार तो आप मैसेज मत छोड़ना, लेकिन जो जरूरी ही मैसेज है वो छोड़ देना। तिरानवे बावन छियालीस सत्तर इकहत्तर। और जिस बच्चे को अपने Gs Planet Institute से स्टडी करी या कोई हेल्प मिली है और उसको कॉलेज मिल गई है, वो अपनी रैंक और रोल नंबर जरूर भेजे ताकि मुझे भी एक मोटिवेशन मिले, अगले बच्चों को भी मोटिवेशन मिले। ठीक है, nine three five two four six seven zero seven one. ठीक है स्टूडेंट्स, हमेशा रिप्लाई मिला आपके जो भी मैसेज किया है, बट जेन्युइन मैसेज करना, ऐसे मत करना। ठीक है, तो ये लिस्ट जो आई थी सेकंड राउंड में जो जो एलिजिबल थे उनकी आई है स्टूडेंट्स। उसके बाद based on the certificate OBC WC uploaded by the candidate as per the result notification, ये 28 जून 2023, the preliminary verification of validity certificate has been done according to candidate who uploaded valid certificate have been considered in the claim category and candidate who did not upload valid certificate OBC have been considered as UR. देखो ये चीज सिंपल सी बात है, जो बच्चे जनरल कैटेगरी में कौन आए हैं जिनकी ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी की वो वैलिड नहीं थी, तो वैलिड थी तो उनको तो भाई मिल गई है बेटा। Candidate who did not participate in the first round of seat allocation have not been considered for the second round but can participate open round. तो ये चीज मैंने आपको बताई थी कि जिस बच्चे ने फर्स्ट में नहीं लिया वो सेकंड राउंड में भी नहीं है, जिसने फ्री चॉइस नहीं की थी अब सेकंड राउंड में नहीं हुआ तो अब क्या हमारे पास कोई ऑप्शन है? बिल्कुल मेरे डियर स्टूडेंट्स, आपके पास ओपन है राउंड जो होगा उसमें आपको ऑप्शन खुल जाएगा, आप अपनी चॉइस फिल कर सकते हो according to you. Okay, For the second round, the order of seat allocation process has been done on the merit order used for the first round with no further change on the choice obtained before the first round of seat allocation. ठीक है, तो यहाँ पर वही है, आपके अकॉर्डिंग नहीं, जो फर्स्ट राउंड में आपने फिलअप करी उसके अकॉर्डिंग सीट अलोटेशन आपकी मिली है। देखो मेरी आवाज़ थोड़ी सी चेंज हो गई क्योंकि मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा खराब है, दो तीन दिन से ट्रेवल कर रहा था, उसके बाद थोड़ी तबीयत डाउन हो गई, इसलिए आज एप्लीकेशन पे भी मैं क्लास नहीं ले पाया। लेकिन आपका रिजल्ट आया तो थोड़ी हिम्मत करके आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपके पास सबसे पहले स्टूडेंट्स नोटिफिकेशन पूछे, ताकि आप कंफ्यूजन में ना रहो। तो अगर मेरी आवाज़ का थोड़ा इशू रहता है तो आप उस चीज़ को नेगलेक्ट कीजिएगा, ठीक है, बाकी आप जो चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि दर्द हो रहा है छाती में थोड़ा सा अभी भी बोलते समय, कोई दिक्कत नहीं। अगला है processor to be follow by candidate who have been allotted BSc honours nursing seat in the second round of seat allocation. अब क्या क्या प्रोसेसर आपको फॉलो करना पड़ेगा, ध्यान से सुनना। All candidate who have been allotted a seat at any AIIMS in the second round of seat allocation are required to log in through the online seat allocation portal. आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें लॉग इन करना पड़ेगा and actively exercise seat accepting option 5 PM on 25 अगस्त। 25 अगस्त को ये ऑप्शन खुलेगा। Failure to select the seat accepting option as below will lead to be cancellation of the allotted AIIMS and deposit amount 1 lakh will be forfeited. ठीक है, तो वो आपके सामने है। अब आप ऑप्शन ए एक्सेप्ट करो, एक्सेप्ट अलॉटेड सीट इंस्टीट्यूट, ठीक है। उसके बाद ऑप्शन ए करोगे तो आपके सामने ये प्रोसेस होगा। If the option A we select, then accept allotted seat is selected, then then क्या होगा students, focus on this point because this point is very very important. The candidate will have to report the respective AIIMS as per point six seven eight of information brochure of seat. मतलब ये जो आपको इंफॉर्मेशन आई थी बुकलेट, उसके अकॉर्डिंग आपको जो भी कॉलेज मिली है उसके अंदर आपको रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी on before 5 PM of 25 August with the offer letter. तो आपको 25 अगस्त से पहले जाना पड़ेगा। तो अभी आप अपनी वेबसाइट पे जाके वहां पर W W AIIMS dot com जो है वहां पर जाके अपनी filling exercise choices option A कर लेना, ठीक है। Seat allocation letter slip for the online portal, deposit original certificate, demand draft R S एक लाख का, the name of AIIMS main grant along with the photocopies of certificate, the DD will be refunded only when the original certificate are deposit joining at. जो भी आपको डीडी देखो देखो दोनों चीजें देनी पड़ेगी। अगर आपने सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जमा करवा दिए तो डीडी की कोई नीड नहीं है। अगर डीडी की नीड तब होती है जब आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं, तो एक लाख रुपए के डॉक्यूमेंट्स की डीडी आपको देनी पड़ेगी students. In the event of a candidate who exercise this option but does not report in person as per information by 5 pm on 25 August, the admission will stand cancel and allotted seat will be withdrawn. I think are you understand what I am say? इतना सा स्टूडेंट्स, आपने फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग के लिए ऑप्शन ए सेलेक्ट किया और आपने कर लिया, एक्सरसाइज कर दी, अभी कल से कर लेना, आपके पास टाइम मिल जाएगा। और आप नहीं पूछ पाए हो एम्स के अंदर तो आपकी जो भी मतलब सीट थी वो वैकेंट हो जाएगी, एडमिशन कैंसिल हो जाएगा, तो आपको पहुंचना जरूरी है। If the candidate who have taken option 2 in the first round of seat allocation allotted a seat institute in second round of seat denied to join the upgraded seat not reported, तो ये फिर वही चीज होगी और वो भी पेनल्टी लगेगी एक लाख रुपए वाली, जिसने ऑप्शन सेकंड चूज किया था। आपको मेरे लास्ट वीडियो और देख लेना, ठीक है। If any candidate who have been allotted a seat in the first round online does not respond any of the above manner here.
एलिजिबल पेनल्टी फिर सबके लिए एक एक लाख रुपए की पेनल्टी है भाई। आपको फर्स्ट राउंड की कॉलेज की सीट मिल गई थी और आप नहीं गए तो दिक्कत एक लाख रुपए की हुई है स्टूडेंट। ओके, उसके बाद policy regarding the deposit of documents, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की, the claim to be allotted seat candidate is subjected to the verification of original documents for eligibility as applicable as well as identity verification if candidate fails to submit all required documents. तो अब आपके सामने डॉक्यूमेंट्स की बात करूंगा, लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स। देखो यहां लिख रखा है that are required to deposit original DD, देखो या तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लाओ या डीडी एक लाख की, one seat for self attested photocopy of applicable application. देखना यहाँ पर ऑफर लेटर आपको ले जाना है जो डाउनलोड कर लेना आप लोग, seat allocation letter, final registration slip, admit card, tenth और बर्थ सर्टिफिकेट, टेंथ की मार्कशीट है तो बर्थ सर्टिफिकेट की कोई नीड नहीं होगी, self attested copy of certificate with original in proof passing twelfth pass, और ट्वेल्थ में कितनी होने चाहिए थे वो आपकी एलिजिबल क्राइटेरिया पचास percentage S C S T से और fifty five percentage general category से, ठीक है। ओरिजिनल बोर्ड की शोइंग जो है डेट ऑफ बर्थ, उसके लिए सेल्फ अटेस्टेड कॉपी लेके जानी है आपको, ठीक है। माइग्रेशन सर्टिफिकेट आपको ट्वेल्थ वाला लेके जाना है, ठीक है, आपके स्कूल से मिल जाएगा या फिर डुप्लीकेट बनवा लेना। और आपको टीसी, ये एक ही बात हो गई, ठीक है। तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट स्कूल वाला चलेगा, ना कि कॉलेज में आपने किसी में जमा करवा रखा वो नहीं चलेगा। आप अपना रिफंड कर लीजिएगा, आपको एम्स मिल गई है तो स्टूडेंट्स। ओके बेटा, उसके बाद एक और चीज यहाँ पर, the candidate should also bring the, आपको आपकी सर्टिफिकेट ले जानी चाहिए S C S T OBC से जो जो आपकी मांगी गई थी, जैसे ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट्स की थी चार छः दो हज़ार बाईस से बारह छः दो हज़ार तेईस तक। और मेरी बात ध्यान से सुन लेना स्टूडेंट्स, जो बच्चे अगले साल एग्जाम देंगे एम्स का, वो अपनी सर्टिफिकेट ऐसे ही बिफोर एग्जाम, एग्जाम से पहले बनवा के रख लें। इस बार आप धोखा खा गए, चाहे ओबीसी के हो चाहे ईडब्ल्यूएस के स्टूडेंट्स, अपनी सर्टिफिकेट बनवा ले। मैं बार बार हर वीडियो में जिक्र करता हूं, प्लीज ऐसा कर लेना, अन्यथा मेरे लाडले बच्चों आपकी मेहनत पानी में चली जाएगी। ओके स्टूडेंट्स, ये है आपकी ईडब्ल्यूएस की एक चार दो हज़ार तेईस से बारह छः दो हज़ार तेईस तक। ओके स्टूडेंट्स, अब next certificate for person with benchmark disability, ये आपका कोई नहीं है। Candidate must not other person will accepted and no further response in, ये नहीं, कुछ भी नहीं है यहाँ पर। The allotted, ये फिजिकल हैंडीकैप्टेड का मतलब मेन मेन चीज ये है, ठीक है। AIIMS New Delhi allotted candidate only, ये क्या दे रखा है जिसको एम्स दिल्ली मिली है। The online acceptance of allotted seat and submission of DD for New Delhi, वो होगी आपकी तेईस छह दो हजार चौबीस से लेकर सॉरी दो हजार तेईस से लेकर छब्बीस आठ। और medical examination other formality only on कहां पर होगी, एम्स दिल्ली में, वो अट्ठाईस आठ दो हजार तेईस। तो आपको क्या करना है, अलॉटेड और सम डॉक्यूमेंट्स ये आपको तेईस जून दो हजार तेईस और छब्बीस अगस्त 2023 के बीच में आपका होने वाला। नहीं नहीं सॉरी, ठीक है लिख दिया 23 जून लिख दिया क्या इन्होंने, नहीं नहीं नहीं, आपको क्या करना है बेटा, आपके यहाँ पर शायद 8 अगस्त होना चाहिए था, ठीक है, बट यहाँ पर इन्होंने दिया ही नहीं, तो आपका <laughs> इन्होंने गड़बड़ कर दी। बाकी क्या था बेटा, आपका 23 तारीख से स्टार्ट हो जाएगा। और अदर फॉर्मेलिटी ऑन एम्स दिल्ली 28/8/2023, तो आप पहले अपने डॉक्यूमेंट जमा करवा लीजिएगा, वो अलोटेशन ऑफ करके आप एम्स में मतलब 24 तारीख तक चले जाइएगा आप, ठीक है। 28/8 ये हो गई। और के और New Delhi sharp 9 M candidate are inform unfit by the medical board will not be admitted in this code. Unfit का मतलब आपका थोड़ा सा मेडिकल टेस्ट करेंगे, बाकी कुछ नहीं, ठीक है। तो ये सिंपल सा प्रोसेसर था, आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। थोड़ा से एम्स वाले दिल्ली वाले में थोड़ा सा कंफ्यूजन था, वो दूर कर लीजिएगा। बाकी मुझे नहीं लगता कि अब किसी बच्चे का कोई इशू होगा। ओपन राउंड भी जैसे ही ये कंप्लीट हो जाएगा, सितंबर मैंने बोला था सितंबर तक आपके काउंसलिंग खींचेगी, देखो अब अगस्त चला गया, सितंबर आपका आने वाला है, ठीक है। कुछ कॉलेजों में सेशन स्टार्ट भी हो चुका है, अगले सितंबर के 15 सितंबर से पहले पहले ये काउंसलिंग का प्रोसेसर फास्ट कर देंगे बेटा, ठीक है। ओपन राउंड तक का सीट आ जाएगी, वैकेंट सीट, तो नेक्स्ट मंथ के अंदर आपका ओपन राउंड का भी हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट करना, लाइक करना, चैनल से नए हो तो इसको सब्सक्राइब करना और अपने सभी दोस्तों तक शेयर करना, और वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर कमेंट करना, ठीक है बच्चों। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद अगेन।